जय श्री राम। मैं Dr. Ankit Tyagi, आपका अपना Astrologer, Numerologist, Lalkitab and vastu Consultant, आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके सपने यूट्यूब चैनल और Facebook पेज पर। चंद घंटों में, यूं कहें तो कुछ ही समय में, क्षणिक समय में गरीबी दूर करने की ताकत रखता है यह फूल। बस सही दिशा में लगाना और सही अवस्था में उसका उपयोग जरूरी है। धन लाभ का योग बनाता है यह फूल। घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह बढ़ाता है यह फूल। नकारात्मक ऊर्जा का नाश करता है यह फूल। vastushastra में कई ऐसे पेड़ पौधों का जिक्र मिलता है जो घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार बढ़ाते हैं। सिर्फ पेड़ पौधे ही नहीं, कुछ लकी फूल, फ्लावर्स के बारे में भी बताया गया है। इन फूलों को, इन पौधों को, जो इस पुष्प के पौधे हैं, इनको घर में लगाने से व्यक्ति की किस्मत का तारा चमक जाता है। अगर आप काफी लंबे समय से गरीबी या फिर किसी प्रकार की आर्थिक समस्या, चाहे वो कर्जा हो, कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, जॉब में दिक्कत हो, व्यवसाय में हो, कहीं पैसे फंसे हो, इन सबसे पीड़ित हैं या काफी लंबे समय से इस परिस्थिति से आप गुजर रहे हैं, तो vastushastra के अनुसार गुड़हल के फूल को घर में लगाने से व्यक्ति को अत्यंत लाभ होता है। गुड़हल का फूल आर्थिक संकट दूर करता है। मां लक्ष्मी को गुड़हल का यह फूल बहुत प्रिय है, इसलिए धन की देवी मां लक्ष्मी को गुड़हल का फूल अवश्य अर्पित करना चाहिए। बहुत ही लाभकारी होता है और मां लक्ष्मी को अत्यंत प्रिय है गुड़हल का फूल। इसे सही दिशा में लगाने से व्यक्ति की किस्मत बदल जाती है। अगर आप पैसे की तंगी से गुजर रहे हैं तो घर में गुड़हल का पेड़ एक अवश्य लगाएं जिस पर गुड़हल के फूल आए। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न तो होती ही हैं, घर में धन का आगमन बढ़ता है, धन का प्रवाह बढ़ता है। लेकिन अगर आप गुड़हल का फूल लगा रहे हैं तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि ये कई कलर्स में आता है, कौन से कलर वाला और कहां आपको लगाना है। गुड़हल का जो फूल है वो कई सारे रंग में अवेलेबल है, कई कलर्स में अवेलेबल है मार्केट में। आर्थिक संकट से छुटकारा पाना है तो लाल रंग का गुड़हल का फूल विशेष रूप से लाभदायी माना गया है। अगर फाइनेंशियल प्रॉब्लम के लिए लगा रहे हो, मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए शुक्रवार के दिन पूजा के समय उन्हें गुड़हल का फूल अवश्य अर्पित करना चाहिए। साथ ही मां लक्ष्मी को मिश्री और दूध से बनी बर्फी का भोग लगा दो तो सोने पर सुहागा हो जाएगा, मां लक्ष्मी का साक्षात आशीर्वाद मिल जाएगा। ग्यारह शुक्रवार लगातार ये उपाय करो। अपने घर की बालकनी में पूर्व की तरफ, ईस्ट की तरफ या नॉर्थ की तरफ ये गुड़हल का पौधा आप लगाओ। अगर घर में पार्क है, जगह है तो नीचे लगा सकते हैं, वरना बड़े से गमले में आप लगाएं। बहुत लाभकारी रहेगा, अत्यंत लाभकारी रहेगा। ये करना शुरू करें, ग्यारह शुक्रवार करें, उसके बाद भी लगातार कर सकते हैं। आपको धन प्राप्ति के योग बनते हुए दिखेंगे। करके देखिए, फिर मिलेंगे। जय श्री राम।